सो, हमारी सीरीज चल रही है Kenneth Anderson की book the call of man eater, उसका सेकंड चैप्टर है the evil one of Umbalmeru. अब एंडरसन लिखते हैं कि जो जंगल की घास थी वो वैसे ही सूरज की धूप से भूरे रंग की हो चुकी थी, उस पर बारिश पड़ गई थी और उसके बाद सूरज ने अपनी गर्मी से उसका और बुरा हाल कर दिया था। अब ये कहानी है जंगल के कॉर्नर की लैंड की, और ये जो घास थी, सूखी घास, ये उसकी एज बनाती थी। अब कल्याणी रिवर की एक शार्प वैली बन गई थी। बरसों हजारों साल से जो पानी आता था उसने काट काट कर एक वैली बना दी थी। अब इसमें तरह तरह की झाड़ियां थी, लेंटाना की झाड़ियां और कई तरह की किलर क्रीपर, जैसा कि उनका नाम था वैसा ही उनका काम था। अब ये जो किलर क्रीपर है, इनको यहाँ कोई चिड़िया लेकर आई होगी, उस चिड़िया ने खाकर यहाँ पर आराम किया होगा। हजम तो उसको हुए नहीं, तो उसने वो बीज वैसे के वैसे ही निकाल दिए। फिर आई बारिश और एक हल्का सा अंकुर पनपा उस किलर क्रीपर का, जो आज खतरनाक बन चुकी है, उस वक्त बिल्कुल भी खतरनाक नहीं लग रही थी। लेकिन इनके बीज बहुत तेजी से बढ़ते हैं और जैसे ही एक महीने पुरानी बेल होती है, अपना कुंदा फंसा देती है दूसरे पेड़ के ऊपर, और ये दूसरे पेड़ का सहारा लेकर अपना जीवन यापन करती है। एक साल पूरा होते होते उस बड़े पेड़ के तीसरे हिस्से तक पहुंच गई किलर क्रीपर। लेकिन अभी ये किलर क्रीपर मोटी नहीं हुई थी। ये भले ही पेड़ के तीसरे हिस्से तक पहुंच गई थी, लेकिन इसकी मोटाई थी आपकी उंगली के बराबर। अगले साल जब दो साल हो गए थे तो इसने पूरे पेड़ को कवर कर लिया। अब इसके टेंड्रिल्स पड़ोसी पेड़ों को खोज रहे थे, और वो सारे पेड़ जो बरसों पुराने थे, सैकड़ों बरसों पुराने। और दो साल बाद इस किलर क्रीपर की मोटाई हो गई थी आपकी रिस्ट के बराबर। अब समय के साथ ये किलर क्रीपर फैलती गई। पहले इसका साइज था आपकी उंगली के बराबर, फिर हो गया आपकी कलाई यानी रिस्ट के बराबर, फिर आपकी जांघ यानी थाई के बराबर, और फिर आपके ही बराबर। और ये अपना दबाव बनाती रहती है होस्ट ट्री के ऊपर, और धीरे धीरे उसका ही दम निकलता रहता है। उसके जो ऊपर वाली छाल है उसको भेद कर अंदर तक पहुंच जाती है, और धीरे धीरे वो पेड़ जिसने इसको शरण दी थी खुद मर जाता है। एक दिन बारिश आती है और वो पेड़ धराशायी हो जाता है, और वो किलर क्रीपर जिसने एक दिन अंकुर के रूप में जन्म लिया था वो खा गई पूरे पेड़ को। और उसके बाद किलर चल देती है पड़ोसी पेड़ की तरफ, वही हत्या की कहानी दोहराने के लिए।
और जब ये किलर क्रीपर अपना कुनबा पूरी तरह से फैला लेती है तो एक आदमी के लिए ये बहुत मुश्किल होता है कि उसके अंदर से निकल कर चला जाए, और किसी जानवर के लिए भी उसमें से निकलना असंभव है। ये किलर क्रीपर का जो कुनबा है, ये शेल्टर होता है चूहों का या उसी तरह के दूसरे रोडेंट्स का और उनको खाने वाले सांप का। अब इन क्रीपर्स का जो कुनबा होता है उसके नीचे हमेशा नमी बनी रहती है, झींगुर की आवाज़ आती रहती है और हल्का हल्का दलदल बनने लगता है। अब कोई भी बीज वहां गिरता है और अगर अंकुर के निकलने में जरा सी देरी हो गई, इसका मतलब किलर क्रीपर उसकी अपॉर्चुनिटी को खुद हासिल कर लेगी और वो सड़ जाएगा। लेकिन वैली के ऊपर की कहानी दूसरी है। वहां पर सूरज की धूप बहुत तेज निकलती है और पेड़ के पत्ते सूखते हैं, नीचे गिरते हैं, सड़ते हैं और उसी पेड़ के लिए खाद का काम करते हैं जिससे वो गिरे थे। पहाड़ के ऊपर मौसम ठंडा रहता है, थोड़ा सा ड्राई भी रहता है। ऑर्किड्स के फूल लगे होते हैं और कई तरह की बर्ड्स होती हैं, जिसमें से एक बर्ड होती है विस्लिंग स्कूल बॉय। इसी जगह पर दोपहर के बाद मेरी कहानी शुरू होती है। अब इस जगह पर वो बर्ड विस्लिंग स्कूल बॉय और बहुत सारे जानवर छोटे बड़े किसी न किसी पेड़ के नीचे आराम कर रहे थे। बर्ड्स पेड़ के ऊपर बैठकर चहचहा रही थी और सबकी निगाह थी क्रिस्टल क्लियर पानी की तरफ जो कि सामने दिख रहा था। हवा बिल्कुल नहीं चल रही थी, भूले भटके हल्की सी हवा आती थी और जो पेड़ के पत्ते थे जरा भी हिल नहीं रहे थे। अब ऐसी शांति के माहौल में एक हल्की सी आवाज़ सुनाई दे रही थी और आवाज़ लगातार आ रही थी। ये आवाज़ इस प्रकार थी जैसे कोई गड्ढा खोद रहा हो। दूर से एक आदमी साफ नजर आ रहा था और चौड़े चौड़े पत्तों के बीच से उसके खोदते हुए हाथ दिख रहे थे। और वो काले रंग का आदमी, उसने एक छोटी सी धोती पहनी हुई थी और लगातार अपने काम पर लगा हुआ था। वो बूढ़ा आदमी था कोठांदा रेड्डी, जो कि आया था रंगमपेट से। ये जगह थी बारह मील की दूरी पर और वो खोद रहा था छोटे छोटे बल्ब्स कूलू वाटर प्लांट के। ये चीज औषधि के रूप में जानी जाती थी। उसको बड़ी सावधानी के साथ उन पत्तों को ढूंढना था जिनमें कि तीन पत्तियां होती हैं और वो पत्तियां दूसरी पत्तियों के नीचे छिपी होती हैं। और जब उसे एक पत्ती दिख जाती थी तो उसे आसपास के पत्थर हटाने होते थे और सावधानी पूर्वक खोदना होता था। और इसमें इस दवा को हाई पोटेंशियल के लिए यूज किया जाता था।
और इसको बोला जाता था अमावस्या नाइट। और गांव में इस दवा को वशीकरण में इस्तेमाल किया जाता था। और ये जो बूढ़ा व्यक्ति था, इसी से अपना जीवन यापन करता था। एक रुपए में बहुत ही हल्की सी दवाई देता था। और ये बूढ़ा व्यक्ति इस दवा का जीता जागता उदाहरण था। वो उदाहरण जो सीक्रेट था, लेकिन सबको मालूम था। वो लगातार अपने पसंदीदा पत्ते खोद रहा था और धीरे धीरे उसके खोदने की आवाज़ शांत हो रही थी और उसके बाद पत्थर को हटा के वो पत्ते निकालने की आवाज़ आ रही थी। अपने इस खोदने की प्रक्रिया में उसने ध्यान नहीं दिया कि दो ललचाई आंखें उसको घूर रही हैं पास से ही, और वो जो आंखें जिस जंतु की थीं वो जरा सी भी आवाज़ नहीं कर रहा था। तो उसने कोई गुर्राने की आवाज़ की, ना दहाड़ने की, और ना ही वो अपनी पलकें झपका रहा था, क्योंकि उसके सामने था उसका पसंदीदा भोजन। अब उसने अपना कुदाल साइड में रखा और अब उसका काम था उन पत्तों को समेटना जड़ों के पास से। अब वो जो आंखें, क्रूर आंखें उसको देख रही थी, उन्होंने ये नोटिस कर लिया था कि इस आदमी ने अपना हथियार रख दिया है और ये आगे को झुका है, इसके घुटने मुड़े हुए हैं। और उसे इतना पता था कि एक इंसान जब झुका हुआ होता है तो वो पीछे देख नहीं सकता। अब उस क्रूर जंतु ने अपनी जीभ निकाली और अपने ऊपरी जबड़े को चाटा, क्योंकि अब वो हमला करने जा रहा था और ये उसका पहला हमला था, जिसे कि बाद में एक सीरीज माना गया और इसका नाम दिया गया शैतान, यानी कि एविल वन। और बाद में आसपास के तीन चार गांव जो कि भाकरापेट रिजर्व में आते थे, दहशत में आ गए थे इन क्रूर आंखों की। आंध्र प्रदेश की चमाला वैली, मामांदुर के हाई फॉरेस्ट जो कि चित्तूर डिस्ट्रिक्ट में है, इस खतरनाक जीव के आतंक के साय में जीने वाले थे। कोथांडा रेड्डी को मालूम ही नहीं चला कि उसके ऊपर किस जानवर ने हमला किया है। हाँ, थोड़ी देर के लिए उन्हें वजन महसूस हुआ, वो दर्द जो उनकी पीठ और उनकी गर्दन पर हुआ था। लेकिन ये दर्द था केवल एक सेकंड का, क्योंकि उसके बाद उसके शक्तिशाली जबड़ों ने कोथांडा रेड्डी की गर्दन तोड़ दी थी। और कोथांडा रेड्डी को ना तो ये मालूम था कि उनकी हत्या किसने की, और उनको ये भी नहीं मालूम था किस वजह से की। इतने सारे कुकू रूट्स उन्होंने इकट्ठे कर रखे थे जिनकी इस दुनिया में बहुत ज़्यादा वैल्यू थी, लेकिन अब वो जिस दुनिया में जा रहे थे वहाँ इनकी कोई वैल्यू नहीं थी। अब कई दिन लग गए कोथांडा रेड्डी की एब्सेंस को पता करने में, क्योंकि उनकी आदत थी, वो जंगल चले जाते थे, वहाँ अपने कुकू रूट्स ढूंढते थे और जब रूट्स मिल जाती थी तो आसपास के गांव में चले जाते थे उन्हें बेचने के लिए, जहां उनकी छवि थी एक जादूगर की जिनके पास मैजिकल पावर्स हैं और उनका नाम रखा गया था मंत्रमकारा। और जब तक उनकी एब्सेंस को फील किया गया तब तक वो खतरनाक जानवर उनकी हड्डियां तक गायब कर चुका था। कोथांडा रेड्डी की हड्डियां भी नहीं मिली। कई हफ्तों के बाद दो फॉरेस्ट गार्ड जिन्हें की प्यास लगी थी पहाड़ के ऊपर चढ़े थे, नीचे पानी में उतरे। उन्होंने देखा कि इनकी पानी के पास कुदाल पड़ी हुई है और कोथांडा रेड्डी का बैग है जिसमें से कुकू रूट्स निकल रही हैं। उस बैग को आधा तो दीमक ने खा लिया था। तब उनको ध्यान में आया कि कई हफ्तों से कोथांडा रेड्डी गायब हैं और कहा जा रहा है कि उन्होंने रंगमपेट छोड़ दिया है। अब उनकी समझ में आया कि कोथांडा रेड्डी क्यों वापस नहीं आए या फिर कहाँ चले गए। अब ये हत्या, ये मर्डर इतना पहले हुआ था कि ये तो मालूम चल गया कि ये अवशेष, ये सामान कोथांडा रेड्डी के हैं, लेकिन ये नहीं मालूम चला कि किस जानवर ने उनको मारा है। तो उन फॉरेस्ट गार्ड्स ने नज़दीकी पुलिस चौकी में जाकर इस घटना की रिपोर्ट लिखाई। अब इस शैतान का यानी कि एविल वन का कोई प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन नहीं किया गया, लेकिन जो भी रिकॉर्ड्स अवेलेबल हैं वो ये बताते हैं कि दूसरा शिकार इस तरीके से हुआ था। इस बार भी दोपहर का ही वक्त था। सात बैलगाड़ियां एक के पीछे एक आ रही थी और जो बैलगाड़ियों का रास्ता था वो बड़ा ही उबड़ खाबड़ था और ये बैलगाड़ियां जा रही थी रंगमपेट की तरफ। सात मील की दूरी से आ रही थी और जिस जगह से आ रही थी उसका नाम था पुलीबोनू। गांव से चार माइलस्टोन की दूरी पर एक पानी का कुंड था, उसका नाम था नरसिम्हा चेरुवु। अब जो सातों बैलगाड़ी वाले थे उन्होंने अपनी बैलगाड़ियां खड़ी कर दी और दो फरलांग की दूरी पर जहां वो कुंड था उसकी तरफ पैदल चलने लगे। आपस में गप्पे हाँक रहे थे जैसा वो हमेशा करते थे। पानी थोड़ा मटमैला था तो ये अपना चेहरा धोते थे, सिर धोते थे और मुंह का कुल्ला करते थे। उस पानी को पीते नहीं थे, कुल्ला करके वापस पानी को उगल देते थे। अब सातों आदमी उकड़ू बैठ गए और सोचा बीड़ी का सुट्टा मार लिया जाए। अब जब सुट्टा मार लिया तो सारे के सारे वापस लौट चले अपनी गाड़ियों की तरफ, एक लाइन बना के।
और वो लोग पहुंच भी गए बिना किसी नुकसान के। लेकिन जो पहुंचे वो थे छह लोग, सातवें का पता नहीं था। अब बाकी के उसके कंपेनियंस जो थे वो इंतजार करने लगे कि वो कहाँ गया होगा, कहाँ रुक गया होगा। और इंतजार करते वक्त फिर से वो लोग बीड़ी पी रहे थे। अब जो आदमी गायब था उसका नाम था पुट्टू रेड्डी। और एक आदमी बोला कि वो सबसे आखिरी में चल रहा था और क्योंकि वो बीड़ी बहुत ज़्यादा पीता था तो बीड़ी सुलगाने के लिए रुक गया था। बाकी लोग आगे बढ़ते रहे थे कि बीड़ी सुलगा के ज्वाइन कर लेगा। दोस्तों एकदम पीछे मोर है, मेरे ख्याल से इस जगह पे है। अभी सिर्फ गर्दन दिख रही है, पूरी बॉडी दिखेगी उसकी। तो क्योंकि वो हैवी स्मोकर था तो अक्सर रुक के स्मोक करता था। अब बहुत देर तक इन लोगों का इंतजार करना ठीक नहीं था। वैसे दिन के समय तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन जंगल अभी बाकी था रंगमपेट के रास्ते में, और जंगल खतरनाक था रात में, ये बात इनको अच्छे से पता थी। अब वो जोर जोर से चिल्लाने लगे कि पुट्टू रेड्डी कहाँ हो भाई, जल्दी वापस आओ, अरे शैतान पुट्टू रेड्डी कहाँ हो। लेकिन पुट्टू रेड्डी वापस नहीं आया। अब इन छह लोगों के अंदर डर बैठ गया कि आखिर पुट्टू रेड्डी को हुआ क्या। अब इन लोगों में इतनी हिम्मत नहीं थी कि वापस जाकर उसको ढूंढ सकते। कोई बोल रहा था शैतान ने उसे पकड़ लिया, कोई बोल रहा था कहीं सांप ने तो उसे नहीं काट लिया, और कोई बोला कि या तो उसे ले गया होगा पैंथर और या फिर ले गया होगा टाइगर। कुछ लोग बोले भालू भी ले जा सकता है, लेकिन ज़्यादातर लोगों का कहना था कि कोई आत्मा या भूत ही उसे ले गई है। अब जल्दी से छह के छह आदमी अपनी अपनी गाड़ियों पर बैठे और गाड़ियों को जल्दी जल्दी हाँकने लगे। आखिरी गाड़ी पुट्टू रेड्डी की वहीं खड़ी रह गई और उस चौथे माइलस्टोन पर पुट्टू रेड्डी के बैल बैलगाड़ियों में जुते हुए थे और अपने मालिक के आने का इंतजार कर रहे थे, लेकिन वो मालिक कभी आया नहीं। दोस्तों अब आपको पीकॉक दिख रहा होगा पीछे, और इधर से बार्किंग डियर की कॉल फिर से चालू हो गई। वैसे ये रोज का है यहाँ पे, रोज शाम को बार्किंग डियर यहीं से बोलता है क्योंकि टाइगर यहीं पर रहता है। अब बैलों को भूख सताने लगी, ओस गिर रही थी, ठंड भी लग रही थी और उन्हें रंगमपेट का रास्ता मालूम था। वो अपने आप ही चल पड़े और उसके बाद सुबह चार बजे पहुंच गए रंगमपेट। रास्ते में लगता है कोई टाइगर नहीं था क्योंकि वो सुरक्षित थे। पुट्टू रेड्डी भी उसी तरह से गायब हो गया जिस तरह से कोथांडा रेड्डी गायब हुआ था, बिना किसी निशान को छोड़े हुए। अब ये दो आदमी गायब हुए थे, उसके बाद तीसरा आदमी गायब हुआ और फिर चौथा।
अब लोग बोलने लगे थे कि चमाला वैली में एक बुरी आत्मा का साया है और वो आत्मा ना तो आते वक्त सुराग छोड़ती है और ना ही जाते वक्त, बस उसे चाहिए तो एक इंसान। तीसरा जो शिकार था वो एक व्यापारी था जो दस या बारह गधे लेके जा रहा था और उन पर माल लदा हुआ था। वो जा रहा था रंगम पेट से तेरह मील की दूरी पर एक छोटे से गांव की तरफ। उसको लोगों ने देखा था अपना दोपहर का खाना खाते हुए पुली बोनू के पास। वो जगह थी सातवें माइलस्टोन पर, इस रास्ते पर। हुआ यह था कि जब वो खाना खा रहा था तो एक बांस काटने वाले से उसने रिक्वेस्ट की थी कि भाई थोड़ा पानी मेरे लिए भी निकाल दो कुएं से, क्योंकि मेरे पास रस्सी नहीं है। और उस बैम्बू कटर ने उसको पानी दिया और उस व्यापारी ने पानी पिया था। और उसके बाद उन लोगों ने देखा कि वो अपने गधों पर माल लाद रहा है और फिर उनको लेके चल पड़ा। और उसी दिन लोगों ने देखा कि दसवें माइलस्टोन पर वो गधे तितर बितर हो गए हैं, माल उनकी पीठ पर अभी भी है, वो चल रहे हैं, परेशान हैं और उनके मालिक का कोई अता पता नहीं। और चौथा आदमी पुली बोनू से ही गायब हो गया था। ये चौथा आदमी था वही बांस काटने वाला जिसने उस व्यापारी को पानी पिलाया था। कुछ बांस काटने वाले एक कॉन्ट्रैक्ट के लिए बांस काट रहे थे। अब ये लोग एक महीने के लिए उस इलाके में कैंपिंग कर रहे थे जहां पर बांस काटे जा रहे थे। जिस दिन उसने पानी पिलाया था उस व्यापारी को, उसके कुछ दिनों के बाद ये खुद खाना खा रहा था और उसके बाद उसने पानी पिया। अब पानी पीने के बाद ये लोग वापस बांस काटने चले गए और शाम को सारे के सारे बांस काटने वाले वापस अपनी हट पर आए, एक टेम्परेरी हट जो उन्होंने बनाई थी। लेकिन वो व्यक्ति आया नहीं और उसके बाद से कभी देखा भी नहीं गया। अब साथ के बांस काटने वाले उतना डरे नहीं। सुबह उन लोगों ने एक टीम बनाई और उसको ढूंढने निकले। उस जगह पर पहुंचे जहां पर वो बांस काट रहा था। थोड़ी दूर पर ही उन्हें पड़ा मिल गया उसका वो चाकू जिससे वो बांस काटता था। पास में ही उसके सफेद कपड़े की पगड़ी पड़ी थी और वो उसी शेप में थी जैसे उसके सिर पर होती थी। ऐसा लग रहा था कि उसने अपने हाथ से ही पगड़ी उतारकर आराम से नीचे रख दी थी। वो पगड़ी गिरी नहीं थी। अब उसके साथियों ने एक एक पत्ता, एक एक घास बड़े ही संभाल कर देखा कि कहीं कोई सुराग मिल जाए। अब लोगों को लग रहा था अगर उसे किसी जंगली जानवर ने मारा है तो वहां खून के निशान मिलने चाहिए, जंगली जानवर के पग मार्क मिलने चाहिए या फिर उसे घसीटने के ड्रैग मार्क्स मिलने चाहिए। लेकिन ऐसा कोई निशान वहां पर था नहीं। ऐसा लग रहा था कि उस व्यक्ति ने अपनी पगड़ी बड़े ही आराम से उतारी, संभाल कर नीचे रखी और फिर खुद हवा में गायब हो गया।
अब जब वो आदमी मिला नहीं तो एक ही नतीजे पे लोग आए कि ये काम सुपर नेचुरल पावर्स का है, यानी कि आसमानी शक्तियों का। वो उस आदमी को लेके वैसे ही गायब हो गए जैसे इसके पहले दूसरा बैम्बू कटर और उसके पहले वो व्यापारी। और उनके गांव का जाना माना जादूगर कोथांडा रेड्डी भी इन शक्तियों के सामने कुछ कर नहीं पाया और सरेंडर हो गया। तो इन लोगों ने मान लिया कि कोई शक्ति इनके जंगल में आ चुकी है और अब इनके ऊपर है तो सिर्फ खतरा। अब ये खबर जंगल में आग की तरह फैली और चारों तरफ फैल गई तो सिर्फ दहशत। पुलिस भी अलर्ट हो गई और हो गया अलर्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट। चित्तूर के कलेक्टर को भी इंफॉर्मेशन दे दी गई। लेकिन रंगमपेट के एक निवासी ये आपस में बातें करते थे कि क्या करेगी पुलिस, क्या करेंगे फॉरेस्ट ऑफिसर्स और क्या करेगा कलेक्टर, जब सामना हो रहा है आसमानी शक्तियों से। अब एक ही उपाय लोगों को सूझ रहा था कि आसमानी शक्तियों को खुश करना होगा और वो खुश किया जा सकता है बलि देकर, यानी कि खून चढ़ाकर। तो दोस्तों इस पार्ट को यहीं एंड करता हूं, फिर मिलेंगे अगले एपिसोड में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए ऑल the best, Vande Mataram.